हम हमारी फैमिली के लिए कुछ भी कर सकते हैं पर किस हद तक जाना सही है हेलो फ्रेंड्स आज के मारे मूवी सेरेनिटी ये 2019 की एक थिलियर ड्रामा मूवी है ये इसी थीम को explore करती है एक fisherman की ex-wife उसके पास आती है उसे help मांगती है उसे help करने के लिए एक किस हद तक जाएगा ये इस movie की storyline है इस movie का actual concept ये एक अलग level का है जो आपको इस video को देखने के बाद पता चलेगा इसके ending भी twisted है तो last तक इस video को ज़रूर देखिएगा वीडियो स्टार्ट करने इसमेले मैं आप सब जरी quiz करना चाता हो अगर आपको वीडियो चा लगता है तो फ्लीज इस video को like और comment ज़रूर कर दीजेगा इसे channel को बहुत support मिलता है बिना किसी दरीक है इस twisted movie को explain करना start करते है movie start होती है और हमारा main character इसका नामे बेकर एक tourist को अपने boat पर fishing करने के लिए लाया हुआ था उसकी boat पर उसका एक friend भी काम करता है इसका नामे Duke यह हमेशा tuna fish की fishing करते है इनका island जिसका नामे प्लेमत इस पर जो भी tourist आते है वो हमेशा इने पैसे देते है fishing करने के लिए आज भी ऐसे fishing करने के लिए आये हुए थे इन्होंने बेट डाली और बेकर को एक बड़ा सा tuna मिला बेकर रियलाइस करता है जिस fish को वो बहुत time से ढूनने की कोशिश कर रहा था यह वही fish है एक बहुत बड़ा tuna fish जो हमेशा बेकर के हाथ से निकल जाता है उसकी जित थी इसे तो वो पकड़ करी रहेगा according to rules इसे अब अपने tourist को fishing का rod देना चाहिए था पर इस fish को पकड़ने के लिए वो खुद अपसेस्ट है tourist इस पर बहुत गुसा हो गए उसे और और ले रहे थे पर बेकर उन्हें चाकू दिखाता है और शान रहने के लिए कहता है पूरे दिन तक बेकर ने इसी fish को पकड़ कर रखा finally इस fish को मारने वाला था पर फिर से fish उसके हाथ से निकल गया tourist बहुत ही गुसा थे और इस trip के लिए उन्हें पैसे नहीं देंगे बेकर के friend Duke को पैसो के जरूरत है क्योंकि उसके granddaughter यूनिवर्सिटी में पढ़ती है बेकर हमेशा इस तरह से कुछ ना कुछ तो करता रहता है तो इस वज़े से वो broke हो चुका है इन्होंने ship में जो petrol डाला था उसके भी पैसे वापस नहीं आये बेकर ड्यूक से कहता है यह तुम्हारे पैसे में वापस कर दूँगा बेकर ड्यूक को इस दे की वी पैसे दे नहीं पाया इसके बाद बेकर को हम Diane के साथ intimate होता देख सकते है Diane का husband उसके साथ नहीं है उसका बेटा भी एक अलग city में काम करता है इसे वाज़े से बेकर और Diane में affair है बेकर को basic की जरुवत थी तो Diane ने उसे help की बेकर यहाँ Diane को उसके बेटी के बारे में पूछता है Diane की बेटी को भी सही से fishing करना आता है बेकर को लगता है कि अगर वो Diane की बेटी को fishing के लिए लेकर गया तो शायद ए good luck होगा अब अपने friend Duke को वो फिसे fishing के लिए नहीं ले जा सकता क्योंकि सही सी उसे pay नहीं कर पाता Diane के बास एक cat थी जो गुम हो जुगी थी बेकर को कहती है कि ब्लीज मुझे हो cat ढून कर दो इसके बाद वो बार में आया यहाँ इस island पर हर आदमे को हर एक चीज़ पता होती है इसके बीचे का reason हमें आगे पता चलेगा बार टेंडर को भी यह पता था तो उसे कहता है कि अगर तुम इस fish से इतने अपसेस्ट हो तो तुम उसका नाम क्यों ने रख दिया बेकर कहता है उसका नाम justice है रात में बेकर ड्यूक के पास आया उसने उसे pay कर दिया और कहा कल फिर से मेरे साथ आना वो फिर से उस fish को ढूणने की कोशिश करने वाला है बेकर रात में घर आकर फिर से ट्रंक हो गया उसे अपने बेटे की याद आए उसके साथ fishing करने की memories वो याद करता है अगले दिन वो ड्यूक के साथ fishing पर गया पुरा दिन उसने wait किया पर फिर भी उसे उटूना नहीं मिला वापसाने के बाद वो ड्यूक से कहता है तुम मेरे लिए bad luck हो तुम्हारे bad luck की वज़े से तुम्हारी wife भी मर गई उसने जान बोच कर ड्यूक को हर्ट किया ताकि वो उसके साथ काम ना करे एक अची से job ढूण ले जिससे उपनी granddaughter के लिए पैसे भीच सकता है रात में जब baker बार में था तो उसके पास Karen आई Karen उसकी एक्स wife उससे कहती है कही अकेले में मुझे तुमसे बात करनी है तुम सही थे और में गलत इनकी बातों से हमें पता चलता है ये बेकर बहले आर्मे में था Karen के साथ जब उसका divorce हुआ उसके बात उखायब हो चुका था इस island पर भी वो एक अलग नाम से रह रहा है ये जब अकेले थे Karen उससे कहती है मेरा husband मुझे बहुत मारता है वो बहले से violent था पर अब वो एक अलग लिवर पर जा चुका है बेकर बोचता है मेरे बेटे Patrick का क्या Karen कहती है ये वो हमेशे अपने रूम में computer game ही खेलता रहता है उसकी डीचर कहती है कि वो बहुत ही talented है Karen नहीं चाहती उसका husband Frank उसके बेटे को भी hurt करे इसी वज़े से उसे help मांग रही थी वो कहती है कल में मेरे husband के साथ तुमारे boat पर fishing पर चलूँगी वो इसी में हम इसे मार डालेंगे इस काम के लिए उसे 10 million dollars देने वाली है बेकर ने इसके लिए उसे मना कर दिया जब कैरन चली गी तो बेकर को ढूंटे ढूंटे एक suit में का आदमी आया हुआ था इसका नामे रीड रीड अपनी watch देखता है और उसे timing ज़रा off लगती है क्योंकि बेकर उसके हाथ से निकल गया था आज रात बेकर ने अलग fish की fishing की उसे अच्छे से पैसे मिलके जब वो घर आया तो अपनी cat ढूंटे ढूंटे डायन उसके घर आयी थी वो उसे बुश्चती है कल राज जिसके तुम साथ थे वो बहुत ही beautiful है एक दो दिनों में उसका hazard भी आने वाला है वेकर कहता है मैं उन्हें fishing पर नहीं लेकर जाऊंगा वो डायन से बाद नहीं करता वो आख लीव से पानी में जम करता है उसे पानी में हमेशा अपने बेटे का presence महसुस होता है उसमें और उसके बेटे में कुछ ना कुछ तो connection है जो इतने दूर होने के बाद भी वो एक दूसरे का presence महसुस करता है इसके बाद केरन का हस्बन फ्रैंक ये भी आइलन्ड पर पहुँच गया केरन उसे जल्दी एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी पर उसे मिलने के लिए एक दिन पहले वो आ चुका था आने के बाद तुरंद वो केरन के साथ इंटिमेट होना चाहता था उसने उसे अंड्रेस किया वो नोटिस करता है केरन की बोड़ी पर एक मार्क है वो इसके बाद में उसे पूछता है केरन को इसका रीजन पता नहीं था इसके बाद उसने एक घंडे तक अपनी बेल्ड से उसे बहुत मारा नेकसिन में बेकर फिशिंग के लिए जब हूपस बाय कर रहा था तब ही वहाँ के लेट उसे बताती है केरन का हस्बन वापस आ चुका है उसने उसे एक घंडे तक बहुत मारा जैसे कि हमें बताया गया है कि इस टाउन में हर आदमे को हर चीज़ पता होती है इस वज़े से इस ओनर को भी पता था केरन को उसके हस्बन ने मारा है बेकर ने कुछ भी नहीं का और वहाँ से चला गया वो जब बोट पर था तो उसके पास केरन और फ्रैंक आया फ्रैंक कहता है कि मेरी वाइफ बता रही थी यह तुम मुझे fishing पर नहीं लेकर जाने वाले बेकर कहता है मैंने कुछ वाइलेशंस किये थे इस वज़े से मैं किसी को भी अकेले बोट पर नहीं लेकर जा सकता फ्रैंक ने कहा इस island पर कोई भी रूल नहीं है वो अमीर है तो किसी को भी manipulate कर सकता है बेकर फिर भी इसके लिए मना कर रहा था, फ्रैंक कहता है कल तुम आओ या नाओ, साथ बजे में तुम्हारे यहाँ वेट करूँगा, तुम्हें दिखा दूँगा कि पेसो की पावर क्या होती है, बेकर अपने फीस सेल करने के लिए आया हुआ था, वहाँ का आदमी उसे कह को हर्ट नहीं कर सकते, जब भी मेरी कैट गुम हो जाती है, तुम्हें हेल्प करते हो, मुझे लगता है तुम्हें कैरन को हेल्प करनी चाहिए, बेकर का फिर भी फ्रैंक को मारने का कोई भी प्लान नहीं था, अगली सुबा ड्यूग उसके पास आता है, वह उसे कहता है कि मेरा सोच करी तुमने मुझे हर्ट किया था, बेकर फिर ड्यूग के लिए मान गया, यहावर वो लैंड के उपर एक बर्ड देखता है, जो हमेशा सी के उपर ही उड़ता है, यह बहुत याजीब था, जैसे कि वो बेकर को सी में चलनी के लिए बुला रहा था, कैरन बेकर क को समझाने के लिए फिर से उसके पास आए, बेकर कहता है, वैसे अब तुम्हें फिशिंग लेकर जाओंगा, यह तुम्हारे हस्बंड को नहीं मारने वाला, कैरन कहती है, फ्राइंक मुझे और शायद हमारे बेटे को भी मारेगा, क्या है सही होगा, मुझे पता है, तुम का एडरेस तुम मुझे दे सकते हो, बेकर ने इसके लिए मना कर दिया, उसे पूछता है, यह तुम्हारा कोई बेटा है, फ्राइंक कहता है, कि मैरा एक स्टेफसन है, वो हमेशा अपने कम्पीटर पर ही लगा रहता है, मैंने एक दिन उससे पूछा, कि दिन भर तुम यह क्यों कर दे रहता है, तुम्हें कुछ अलग चीस करनी चाहिए, उसने मुझे से कहा, कि अगर मैं गेम्स नहीं खेलूँगा, तो तुम्हें मार डालूँगा, फ्राइंक कहता है, एक दिन मैं ही उसे मार डालने वाला हूँ, इस पर बेकर को बहुत जादा घुसा आ क्या, वो उसे मार डालने वाला था, तभी इन्होंने एक बड़ा सा शार्क कैच किया, एक कैच करकर फेसे वह अपस आते है, फ्राइंक को एक्च्छल में एक टुना फिश कैच करना है, तो इसी वज़े से कल वो फेस से फिशिंग के लिए आएगा, बोट पर जो भी हुआ, यह स करना बहुत गलत होगा, फ्राइंक बेकर के बेटे को हट कर सकता है, तब उसने डिसाइड क्या है, क्यों फ्राइंक को मारने वाला है, वो ड्यूप को कल उसके साथ आने के लिए मना करता है, बेकर जब उन्हें बोट पर था, तो उसके पास कैरन आई, कैरन उसे एक रिंग ताइम इंटिमेट हुए थे उसके साथ इंटिमेट होने की कोशिश कर रही थी वेकर कहता है तुमने मुझे धोका दिया है लोग बदलते नहीं कैरन उसे धोका दिया इसका रीजन ये भी था कि बेकर जब अपनी डूटी से वापस आया तो बहुत ये डिस्टब था वो कैरन पर ध्यान नहीं देता था केरन कहती है कि मुझसे गलती हुई है तुमने अभी अभी कहा कि लोग चेंज नहीं होते उस रात बीज के पास जो लड़की थी मैं आज भी वही लड़की हूँ वो उसके पास आई तो बेकर ने उसे किस कर लिया यह दोनों यहाँ पर इंटिमेट नहीं करेंगे कैरन इसके लिए मान जाती है क्योंकि सिर्फ उसके बेड़े को बचाना उसके लिए इंपोर्टन्ट है बेकर जब घर पर आया तो रीड उसका बाहरी वेट कर रहा था उसके बारे में मुझे पता है जिस चीज की तुमें जरूरत है यह चीज में तुमें द धून सकते हो हमारे कंपनी के लिए बहुत ही इंपोर्टन्ट है कि तुम उस फिश को ढून लो यह बात बहुत ही अजीब थी वेगर ने पूझा तुम कल के बारे में क्या जानते हो रीड ड्रंग था तो उसने बोल डाला कल उस आदमी को मत मारना वेकर उस पर गुस्सा हो है हम सब एक गेम के अंदर है इस गेम में छोड़े छोटे हिस्से भी है जैसे कि डायन की क्या ढूंड़ना फिशिंग करना पीछले कुछ दिनों से इसमें डिस्टरबंसिस आ रही है तुम्हारा फ्रैंक को मारना इस गेम का पार्ट नहीं है एकोर्डिंग डू रूल्स हम किसी भी आदमे को इस गेम में मार नहीं सकते रीड को भी एक वेशन आया है कि क्रियेटर ने अब रूल्स क्यू चेंज कर दिया है हमें पता चला कि इस गेम को जिसने क्रियेट किया है यह बेकर का ही बेटा पैट्रिक है इसके बाद डारेक्ली सुबा हुई बेकर अपने अलाम से जल्दी उट गया था वो जल्दी से बेट से उटने की कोशिश करता है पर एक गेम के रूल उसे रोक रहे थे उसने फिर सब को चीजे नोटिस करना स्टार्ट किया आज बेकर जाकर फिश नहीं पकड़ने वाला तो काड़ी के रेडियो पर भी आया कि जाओ और फ यशोक्त वाक्ति उसके पास आया वो कहता है कि आपने मुझे बुलाया था मैं आपके साथ फिशिंग कर सकता हो जऑक कर यह पर हसने लग गया वो कहता है कि जब इस गेम से मैंने तुम्हें ढ़िए मागए था तो मुझे नहीं मिला अब इस गेम को मेरी जडरूट है तो म एक्जैक्ट लिका है योनर कहती कि कुछ भी फरक नहीं पड़ता योनर किस तरह से बात करती है इसके थौट कैसे है इस सब को लेकर बेकर उससे क्वेशन पुछता है दोनर सीरियस हो गए कहती है जाओ और फिश पकड़ कर लाओ जातों कुछ सोचो मत यह मैसेज गेम ही बेक नहीं जाने वाले उसने कहा कि जाओ और फिशिंग करो किसी भी टूरिस्ट को मतले कर जाओ वो हमेज़ा डिस्टब करते रहते बार्टेंडर भी गेम का उसे मैसेज दे रहा था गेम नहीं जाता कि बेकर किसी को भी मारे नेक्सिन में हम देखते है कैरन जब नीन से उठी उसे सब कुछ बलड दिख रहा था वो फ्रैंक के पास गई तो फ्रैंक इंजोर था उसे कल रात कुछ लोगों ने बहुत मारा है इसी वज़े से आज वो फिशिंग पर नहीं जा सकता बेकर गेम के ऑपोजिट करना जाता है फ्रैंक को मारने के लिए वो अपने बोड तक पहुच गया वहावर उसका फ्रैंड ड्यूक है ड्यूक उससे कहता है मैंने तुमारे लिए जो सही था वो ही आज किया है उसने कल रात फ्रैंक को मारने के लिए कुछ लोगों को पेसे दिये थे इस वज़े से फ्रैंक आज बोड तक नहीं आपाएगा इस बात से बेकर ब बावजूद वो फिशिंग पर जाने वाला है बेकर नारास था तो सीख के पास आकर ड्रंग हो गया बेकर के पास रीड आया बेकर उससे कहता है मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मैं यहां क्यों हूँ मेरा एक्जिस्टंस क्या है क्या मैं पागल हो चुका हूँ रिड कहता ह कि ऐसा कुछ भी नहीं है हमें कुछ भी पता नहीं है कि हम exist क्यों करते है हमें बनाने वाला कौन है इस पर बेकर के expression change हो गए तो रिड़ ने उसे बुचा क्या तुम्हें पता है कि हमें किसने बनाया है एक एक लड़का है जो हमेशा अपने room में एक game create करता रहता है उसके stepfather हमेशा उसकी मदर को मारती रहते है इन्हीं आवाजों से बचने के लिए उसने अपने आपको distract किया है और वो चाहता है कि मैं जाकर frying को मार डालो ये वच्चा violent हो रहा है अगर इस game में पेकर ने frying को मारा तो लड़का भी अपने stepfather को मार डालेगा रीडिये सुनकर surprise था वो गहता है अगर हमारा creator ही चाहता है कि Frank मर जाए तो मैं वही करना चाहिए वो से बता देता है कि Karen ने Frank को मना लिया है वो दोनों तुमारे boat पर तुमारा wait कर रहे है बेकर ड्रंग था पर फिर भी जल्दी से boat पर पहुच आता है बेकर और केरन दोनों Frank को boat में बिठा कर सी में लेकर गए यह उसे मारने वाले थे तब ही boat में से डायन का बेटा बाहर निकला उसने बेकर से कहा कि आपने मुझसे कहा था कि मैं आपका good luck हो इसी वज़े से मैं आपके साथ आ गया गेम में यह जो सब resistance आ रहे है यह represent करते है creator Patrick की inner conflict वो अपने step diet को मारने वाला है पर वो डरता है क्या सही, क्या गलत इन सब चीजों को लेकर वो सोचता रहता है इसी वज़े से उसने गेम में भी obstacle create किये थे डायन के बेटे के सामने बेकर मर्डर नहीं कर सकता पर फे भी उसने decide क्या वो कुछ ना कुछ तो करेगा है उसने उसे उपर काम करने के लिए कहा थोड़ी देर बाद एक बड़ा सा फिश इनके hooks में अटक गया ये वही बड़ा फिश था जो हमेशा से बेकर ढूनना चाहता था इसे control करना बहुत ही heart है फ्रैंक तो fishing करने के लिए आया था फिश का rod बेकर उसके हाथ में दे देता है फिश बहुत ही strong है तो फ्रैंक उसे control नहीं कर पाया फ्रैंक फिश के साथ ही पानी में गिर गया फिश और फ्रैंक दोनों attached थे तो ये फिश उसे अपने साथ लेकर गया ये सब एक accident की तरह लगा तो डायन की बेटे को कुछ भी शक नहीं गया बेकर को कोई भी legal trouble नहीं होगा इसके parallel में रियल वर्ल्ड में हम देखते है पैट्रिक जाकर अपने step dad को मार डालता है फिर police को बुलाया गया पैट्रिक की मदर ने का मेरा husband मुझे मार रहा था पैट्रिक मुझे बचाने के लिए आया self protection के लिए उसने अपने step dad को मार डाला पैट्रिक की जब hearing हुई तो उस पर कोई भी charges नहीं लगे पैट्रिक का घर हमें दिखाया जाता है जिसमें हम बेकर का photo देख सकते है पैट्रिक के real dad ये भी army में थे वही पर उनकी date हो चुकी थी उसके बाद उसकी मदर ने फिसे शादी की उसका husband उसे बहुत मारता था इसे वज़े से पैट्रिक ने उसे मार डाला मूवी की game में हम जो भी situation देख रही थी ये सब पैट्रिक की situation से same थी अब हम game में देखते है फ्रैंक तो मर चुका है जैसे बेकर ने कहा था कि वो और Karen एक साथ नहीं रह सकते तो Karen उसे छोड़ कर जा रही है Karen उसे कहती है कभी ना कभी तुम पैट्रिक से मिलोगे जैसे Karen ने कहा था वैसे पैट्रिक का कॉल बेकर को आया बेकर उसे बात करकर बहुत ही खुश था पैट्रिक कहता है कि अब मैं game में कुछ changes करूँगा वो इस तरह से इसे design करेगा कि वो खुद आकर बेकर से मिल सकता है गेम में changes हुए और पैट्रिक ने उसका खुद का character introduce किया बेकर को अपना बेटा मिल गया पैट्रिक ने गेम में भी एक happy ending कर दी इसी तरीके से यह अलग सी movie end हो जाती है अगर आपको इस movie का concept अच्छा लगा तो फ्लीज इस video को like कर दीजेगा बहुत सारी movies लेकर आते रहता हो तो फ्लीज इस channel को subscribe कर दीजे bell notification icon दबनाए मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नए movie के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिये